नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Ganpati Dharma Sanmarg. वृश्चिक राशि वालों, सूर्य का राशि परिवर्तन हो रहा है और सूर्यदेव 14 जून की आधी रात वृषभ राशि से निकलकर मिथुन राशि में प्रवेश करेंगे और यहाँ पर बुध और राहु देव उनके स्वागत के लिए तैयार हैं। यानी मिथुन राशि के स्वामी हैं बुधदेव और राहुदेव, दोनों ही मिथुन राशि में हैं और सूर्यदेव जब मिथुन राशि में जाएंगे तब आप वृश्चिक राशि वालों के जीवन पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, आज हम यही आपके साथ साझा करेंगे। सूर्य, जिसको कि ज्योतिष में आत्मा का दर्जा प्राप्त है, सभी ग्रहों के राजा भी हैं और सूर्य की किरण या फिर कहें तो भगवान सूर्य ही हैं जो हम सभी जीवात्मा के जीवन में प्राण का संचार करते हैं। अगर कुंडली में सूर्यदेव अच्छी स्थिति में हो तो जीवन में नाम, दौलत, शोहरत, पैसा, पद सब कुछ मिलता है। इसके साथ ही आपकी हड्डियां मजबूत होती है, सरकारी नौकरी मिलती है, पिता का सुख मिलता है, पैतृक संपत्ति का सुख मिलता है, पिता से लाभ होता है। लेकिन अगर सूर्य कमजोर हो जाए तो तब आंखें कमजोर हो जाती है, पिता का साथ नहीं मिलता, पिता से बनती नहीं है और सरकारी नौकरी प्राप्ति में भी बहुत परेशानियां आती है। तो इतने सारे चीज़ों को देने वाले सूर्य जब 14 जून 2020 रविवार की आधी रात ग्यारह बजकर चालीस मिनट पर वृषभ राशि से निकलकर मिथुन राशि में प्रवेश करेंगे और 14 जुलाई की सुबह दस बजकर बत्तीस मिनट तक यहाँ रहेंगे, फिर कर्क राशि में जाएंगे। इतने दिनों तक पूरे 31 दिन जब सूर्यदेव बुध राहु के साथ रहेंगे तब आप वृश्चिक राशि वालों के जीवन पर इनका क्या प्रभाव पड़ेगा। वृश्चिक राशि वालों, आपके लिए बस ये समझ लें कि सूर्यदेव आपके जीवन में परिवर्तन लाएंगे ही लाएंगे, क्योंकि अष्टम भाव में आ रहे हैं और अष्टम भाव होता ही है परिवर्तन का, अनिश्चितता का। अब ऐसे में थोड़े से जीवन में परेशानियां तो बढ़ा रहे हैं सूर्यदेव, बचने के लिए क्या करेंगे ये भी हम बताएंगे और ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। अगर आप जॉब करते हैं तो आपके जॉब में, यानी कि आपके जहां आप जॉब करते हैं, आपके ऑफिस में थोड़ा सा माहौल आपके पक्ष में नहीं रह सकता है, तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा संभलना होगा, क्योंकि इस समय अष्टम भाव में है। हो सकता है बेवजह लोग आपको किसी कारण बदनाम कर दें, बेवजह, आपका कहीं कोई रोल नहीं, कुछ भी आपने नहीं किया, लेकिन बिना मतलब के लोग आपको कहीं फंसा दें, जिसके कारण आप बेवजह परेशान हो जाए, आपके मन की शांति ही कहीं खो जाए। तो ऐसे में आपको थोड़ा सा ध्यान रखना होगा। राहु देव यहाँ पर आकस्मिक रूप से परेशानियां देते हुए दिखते हैं, चिंताएं बढ़ाएंगे।
दूसरी तरफ सूर्यदेव आपके धन भाव को देख रहे हैं, द्वितीय भाव को, आपके घर परिवार को देख रहे हैं। तब क्या होगा? तब आपके घर परिवार में जो माहौल है वो थोड़ा सा कड़वाहट लिए हो जाएगा। इसलिए एकदम शालीनता के साथ, अनुशासन के साथ रहें। यह आपके लिए बहुत जरूरी है। जरा सा भी चूक आपको भारी पड़ सकती है। इस समय अपने स्वास्थ्य का भी ख्याल रखिए। आप कैसे, कहाँ खा रहे हो, क्या खा रहे हो, ये भी इसमें बहुत मायने रखता है। क्योंकि सूर्यदेव अष्टम भाव में है, अच्छा परिणाम नहीं दे रहे, तो इस समय आपको अपने मान सम्मान का तो ख्याल रखना ही है, साथ ही आपको अपनी प्रतिष्ठा का भी ध्यान रखना है। भूल कर भी कोई गलत कार्य ना करें। आंखों का बहुत ख्याल रखिएगा और इस समय आप योगाभ्यास करते रहिए। भगवान सूर्य को एक लोटा जल नित्य प्रातः अर्पित करें और वहीं पर बैठकर या खड़े होकर ओम आदित्याय नमः इस मंत्र का जप करें। संभव हो तो हनुमान चालीसा भी पढ़ सकते हैं। आप इस समय अपने अंदर छिपी हुई प्रतिभा को पहचानिए। आप क्या कर सकते हैं जीवन में और आगे बढ़कर इसको जानिए। और इस समय हालांकि लोगों से आप जुड़ेंगे, अपनी छुपी हुई प्रतिभा को पहचान कर आगे भी बढ़ेंगे, तो इसके लिए भी तैयार रहें। फिलहाल विदा लेंगे। हर हर महादेव।